तजज़ियाकार हैं, हमारे इन हाउस एनालिस्ट हैं और इंटरनेशनल मैगज़ीन्स के अंदर लिखते हैं और इनका फोकस रहता है इकॉनमी के ऊपर। जल्द हमें ज्वाइन करेंगे नदीमुल हक साहब, साबिक डिप्टी चेयरमैन प्लानिंग कमीशन। सबसे पहले सदाकत अब्बासी साहब, जो गैस के ऊपर आप लोगों ने कीमतें बढ़ाई हैं उसके ऊपर लोगों को काफ़ी तशवीश है। दस फ़ीसद से आपने वन फोर्टी फोर परसेंट कर दिया है, तो इससे तो सब कुछ बढ़ जाएगा ना जी, कीमतें बढ़ जाएंगी।
बहुत शुक्रिया जी आपने बुलाया। सबसे पहली बात यह कि गैस का जो महकमा है उसका पिछले साल का एक्यूमुलेटेड लॉस है 150 अरब का था।
हम्म।
अब जो आपने कहा कि 140 परसेंट, वो आपने ऊपर वाली एक्सट्रीम बताई है, नीचे जो आपका 36 लाख थ्री 3.6 मिलियन जो लोग हैं, 36 लाख लोगों का जिनका बिल दो सौ बावन, टू फिफ्टी टू आ रहा था, उनका बिल अब दो सौ पचहत्तर रुपये आएगा।
दस फीसद तो कम से कम हुआ है ना। हाँ। हम्म।
तेईस रुपये महीने में फालतू बिल आएगा जो एक दिन सत्तर पैसे होगा। तो इसलिए कोई ऐसा लोगों को डराने की जरूरत नहीं है। सत्तर पैसे एक दिन का बिल बढ़ गया है, महीने के तेईस रुपए बढ़ गए हैं, पैंतीस लाख लोगों के जो लोएस्ट आपकी कैटेगरी है। हाँ, जो लोग बहुत ज़्यादा गैस कंज्यूम करते हैं उनके लिए बढ़ा है, लेकिन गैस हमारे मुल्क में पैदा होती है और पिछली हुकूमत की मिसमैनेजमेंट का ये हाल था कि पचास अरब की गैस चोरी हो रही थी और एक सौ पचास अरब का सर्कुलर डेट इन्होंने नई एक तारीख रकम कर दी थी जो इससे पहले कभी नहीं हुआ था बिजली के बाद।
हम्म।
तो गैस की तो रीज़न ये है,
आप कह रहे हैं एक सौ पचास अरब रुपए का सर्कुलर डेट,
एक सौ पचास अरब रुपए का सर्कुलर डेट गैस में पिछले साल एक्यूमुलेट हुआ है।
ये गैस कंपनीज ने किया है।
गैस जो गैस अपने गवर्नमेंट इसको कर रही है ना, गैस कंपनीज अल्टीमेटली तो वो उसको Tax पेयर ने जाके करना है, तो उसको जो हमने इसको रीएडजस्ट किया रेट्स को, इससे ये है कि ये को अस्सी अरब का ये जो ये है कवर हो जाए।
हाँ, हाँ, हाँ। तो आपके पास और कोई चॉइस ही नहीं थी, आप ये कह रहे हैं।
कहने की बात यह है कि एक घर हमें मिला है, लुटा पुटा मिला है, हमने आगे लेके चलाना है। खर्चों में और आमदनी में जो फर्क है वो दो तरीकों से हो सकता है, एक खर्चे कम करेंगे और दूसरा आमदनी बढ़ाएंगे। आपको खर्चे कम करने के भी मेजर्स नजर आ रहे हैं और आमदनी जिन तरीकों से हो सकती है जिसमें बिल्कुल किसी गरीब को कोशिश की गई है कि मैक्सिमम जो है वो अमीरों से कंट्रीब्यूट कराया जाए। लेकिन आ, मैं कह रहा हूँ बीस पच्चीस तेईस रुपए किसी भी हाउस होल्ड के लिए महीने में मैटर नहीं करते अगर पाकिस्तान में महंगाई देखी जाए तो।
चले, फेयर इनफ।
लेकिन जी
राना साहब ये कह रहे हैं कि देखिए उनके पास और कोई चॉइस नहीं थी, अगर उन्होंने डेफिसिट को पुर करना है तो उनको फिर जो ये कीमतें हैं एक तरीके से बढ़ानी पड़ेंगी, और वो कह रहे हैं कि इस किस्म का एक सौ पचास अरब रुपए का सर्कुलर डेट जो है वो आप उनके लिए छोड़ के गए थे।
देखिए, बात यह है कि <clears throat> गैस की पाकिस्तान में बहुत बड़ी शॉर्टेज थी और जब गैस को पूरा किया गया और सप्लाई उसकी तकरीबन डबल हो गई तो लाइन लॉसेस के अंदर जो लॉसेस थे उसकी वो भी डबल हो गए। तो ये अपनी जगह चीज़ें हैं, लेकिन यहाँ ये कह देना कि 10 परसेंट जो है वो बड़ा है 36 लाख लोगों पे, वो जो बाकी 140 परसेंट के करीब जो दूसरों पे बड़ा है वो आखिर इंडस्ट्री है, वो आखिर वो भी कोई प्रोडक्शन करते हैं, वो जो उसकी जो प्रोड्यूस है वो आखिर तो किसी के ऊपर वो लॉस वो वो एक्स्ट्रा बर्डन ट्रांसफर होना है।
हम्म। हम्म।
वो कंजम्पशन जो है,
मगर वो ये कह रहे हैं कि जी हम आपको 44 बिलियन रुपीस पंजाब की टेक्सटाइल इंडस्ट्री को देंगे। तबाह हाल है पंजाब की वहां पे टेक्सटाइल इंडस्ट्री और हम उनको रिलीफ देंगे 44 बिलियन रुपीस का।
देखिए, अगर ये इक्वलाइजेशन कर रहे हैं कि पाकिस्तान की इंडस्ट्री को एक ही रेट के ऊपर गैस मिले तो ये अच्छी बात है, वेलकम बात है। लेकिन यहाँ पे ये जो इन्होंने बाकी जो बजट के अंदर चेंजेस लेके आए हैं और ये जो ये सिर्फ 150 बिलियन नहीं है, ये जो Tax इन्होंने लगाए हैं ये वो तीन साढ़े तीन सौ अरब से भी ज़्यादा किए हैं। तो ये मैं समझता हूँ कि हमारा जो बजट था वो चार हज़ार तीन सौ अरब से ज़्यादा का बजट था और इन्होंने कॉस्मेटिक चेंजेस करके उसमें 10 परसेंट के करीब चेंजेस लेके आए हैं। 90 परसेंट बजट तो वही है, लेकिन इन्होंने नए टैक्सेस लगा दिए हैं और वो जो नए टैक्सेस हैं वो यकीनन लोगों को अफेक्ट करेंगे और ट्रांसपोर्ट की कीमत बढ़ेगी, सीएनजी की कीमत बढ़ेगी, घरेलू सिलेंडर्स की कीमत ऑलरेडी जो एलपीजी सिलेंडर था वो 125 रुपीज़ पर केजी था, आज वो दो सौ रुपये पर केजी से ज़्यादा है।
हम्म। ठीक
तो ये मैं समझता हूँ कि और अभी भी ये कह रहे हैं कि हमने अभी Mazeed मिनी मिनी बजट भी लेके आना है एक और।
ठीक
तो ये एक इंडस्ट्री के लिए कोई गुड News नहीं है कि उनको पता ही नहीं है कि आने वाले वक्त में उनके ऊपर क्या और बम इन्होंने गिराना है।
ठीक।
और मैं समझता हूँ कि ये कोई इन्होंने अच्छा इकदाम नहीं किया।
अच्छा फरहान बुखारी साहब जी,
एक वन लाइन लगे मैं बोल दूं जो रान साहब ने कहा, सिंध में और केपीके में गैस सब्सिडाइज थी, पंजाब में टेक्सटाइल को नहीं थी, हमने सब्सिडाइज की है।
सब्सिडाइज हाँ नहीं हाँ।
और वो सब्सिडाइज करने का मतलब है कि ताकि इंडस्ट्री में ग्रोथ हो और हम एक्सपोर्ट जो हमें नुकसान हो रहा है हमारी कंपेटिटिव एक्सपोर्ट जाए, ताकि हम जो इस वक्त छत्तीस अरब छत्तीस बिलियन डॉलर से जुमला
अच्छा, अब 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 मेरी भी टेक्सटाइल इंडस्ट्री में कुछ लोगों से बात हुई है, वो ये कहते हैं कि आप हमें ये 44 बिलियन ना दें, आप सिर्फ ये करें कि हमें गैस दे दें, हमारे पास तो गैस ही नहीं है, जिसकी वजह से हमारे जो एक्सपोर्ट्स हैं उनकी जो रीढ़ की हड्डी है वो टूट चुकी है।
जी जी।
तो फरहान बुखारी साहब, आप कैसे इस मामले को देखते हैं? क्या कोई और ज़रिया था कि ये अपने बजट को और मजबूत करते बजाय कि गैस की प्राइसेस ऊपर कर देते, ख़ास तौर पे सर्दियां आ रही हैं?
देखिए, बुनियादी तौर पे सिर्फ ये गैस का मामला नहीं है, बल्कि मजमूई तौर पे सारी माशी डायरेक्शन का मामला है। और आज का बजट देख के अफसोस ये होता है कि जो तब्दीली का पैगाम Imran Khan साहब ने कई साल पहले शुरू किया था, उस पर इलेक्शन लड़ा और जनाब वो उन्होंने बार बार ये कहा कि जी करप्शन का ख़ात्मा होगा, मुल्क में बदउनवानी के ऊपर बहुत ज़बरदस्त क्लैम्प डाउन हो गया, वो आज सारी की सारी चीज़ बज़ाहिर लगता है कि धरी रह गई है। उसकी वजह ये है, आपने सुना होगा कितनी तनकीद आई है नॉन फाइलर्स वर्सेस फाइलर्स पे, ख़ास तौर पे गाड़ियों के हवाले से और प्रॉपर्टीज़ के हवाले से। अब ये मैं मानता हूँ और मैं मेरा किसी सियासी जमात से ताल्लुक़ नहीं है, ये भी मैं तस्लीम करता हूँ कि एंड अप्रैल में जब नून लीग की हुकूमत वो एक कदम उठा के और फिर अपनी हुकूमत ख़त्म करके गई थी, तो हो सकता है कि उन्होंने वो डिलिबरेटली इसलिए किया हो ताकि अगली हुकूमत के लिए एक मुश्किल मुश्किल
जरा मुश्किल हो जाए।
मुश्किलात हो।
खड़ी हो।
अच्छा,
लेकिन बात यह है कि एक तरफ Imran Khan साहब का जो करप्शन के ख़िलाफ़ इल्ज़ाम है, पैनामा पेपर्स पे वो सारी के सारे उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में कितना जाके उस चीज़ को प्रेस किया, लीड किया और बड़ा अच्छा मैसेज था।
मुहिम है, हाँ हाँ हाँ,
आज आपने क्या किया, आज आपने बजट में ये साबित कर दिया कि एक रवायती बजट है, एक रवायती इकोनॉमिक पॉलिसी है जिसमें आपका एम्फेसिस रेवेन्यू पे है कि वो पंजाबी में सैलरी क्लास क्या, बल्कि मजमूई तौर पे जो लोग जहाँ से पैसे ले सकते हैं आप ले लें, ताकि आपका वो जो एक नंबर है बजट डेफिसिट का वो कुछ थोड़ा सा बेहतर हो जाए, आपको बाहर से मांगे तांगे के पैसे मिल जाएं।
कि जो सैलरीड क्लास है उसे कितना आप जो कमाई है वो कर सकते हैं,
बाकी जो इस मुल्क में बदउनवानी जो तबका करता है और बहुत बड़ी तादाद है उन लोगों की, निन्यानवे फ़ीसद इस मुल्क की पॉपुलेशन जो है नहीं देते और और वो वो
वो तो Tax देते ही नहीं है, उनको आप Tax नेट में लाने के लिए कोई इकदाम नहीं करे। अच्छा, ये ये एक मुश्किल काम है। नदीमुल हक साहब ने मुझे ज्वाइन किया है, साबिक डेप्यूटी चेयरमैन प्लानिंग कमीशन। बहुत शुक्रिया नदीमुल हक साहब। ये बताइए कि ना मियां नवाज शरीफ साहब की हुकूमत, ना जरदारी साहब की हुकूमत, और अब ऐसा लग रहा है कि शायद Imran Khan साहब की भी जो हुकूमत है इस पे फोकस ही नहीं कर रही कि Tax नेट को वसी कैसे करना है। ऑलरेडी जो सैलरीड क्लास है उसी के ऊपर बोझ डाला चला जा रहा है। तो ये बताइए कि क्या ये एक दुरुस्त सिमत है? आपको लगता है कि शायद इसमें बहुत ज़्यादा चैलेंजेस हैं, इसकी वजह से कोई भी हुकूमत इसे कर ही नहीं पाती?
एक मैं अगर इजाफा कर दूं मुख्तसर, वो ये कि जरदारी साहब और नवाज शरीफ साहब से पहले परवेज़ मुशर्रफ साहब की हुकूमत में, जबकि वो बहुत ताकतवर एक हुक्मरान समझे जाते थे, उन्होंने भी सिर्फ और चार दिन मेरे ख्याल में नैब का कोई महीने दो महीने का काम हुआ होगा, उसके बाद फिर वो नशिस्तन गुफ्तन बर्खास्तन।
उन्होंने भी कोशिश की थी, उन्होंने फोकस कम किया था, कम से कम जरदारी साहब की हुकूमत में बात होनी शुरू हुई थी। जी जी नदीमुल हक साहब
जी बिल्कुल, बड़े अरसे से ही चल रहा।
जी।
देखिए जी मुनीज़े, मसला ये है, ये अभी बिल्कुल ठीक कह रहे थे, हमारी जो इकोनॉमिक पॉलिसी आज का प्रॉब्लम नहीं है। हमने पिछले तीस साल में पच्चीस साल आईएमएफ में काटे हैं।
आईएमएफ दुनिया का इमरजेंसी वार्ड है, यानी कि हमने 25 30 30 साल में से 25 साल इमरजेंसी वार्ड में काटे हैं। अब आप मुझे बताएं, जो आदमी बार बार इमरजेंसी वार्ड में जाए उसके बारे में आप क्या कहेंगे? या तो बहुत ही वो उसकी सेहत ख़राब है या बहुत बेवकूफ़ आदमी है। हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली प्रॉब्लम Tax नेट का नहीं है, हमारे यहाँ प्रॉब्लम सोच का है। सोच का फुकदान है बहुत सख्त, और सबसे बड़ा फुकदान हुकूमत में है। हुकूमत में कोई नई सोच है नहीं, और वो हर हुकूमत यही करती है।
नहीं मगर कोई आप स्पेसिफिक मुझे एग्जांपल देना, कैसे जो एक नया पाकिस्तान जिसकी बात हो रही है, पहल हो रही है, कैसे ये इस बजट को मुख्तलिफ तरीके से प्रेजेंट कर सकते थे, क्रिएटिव वे से प्रेजेंट कर सकते, ये भी तो बताइए।
जी नहीं, देखिए अभी एक महीना हुआ है, अभी इनको ना आप इस तरह करें, अभी एक महीने में उन्होंने एक बड़ा क्राइसिस मैनेजमेंट वाला बजट दिया है, जिसके साथ वो कोशिश कर रहे हैं कि शायद कुछ थोड़े बहुत रुक रुकाव हो जाए, जो ब्लीडिंग हो रही है उसको रोकने की। ये तो एक बैंडेड है।
हम्म
मैं देखना चाहता हूँ अगले तीन महीने में ये क्या करते हैं, क्या नई चीज लेके आते हैं।
हम्म
पर मुझे जो अफसोस है ना, जो मुझे लगता है कुछ नहीं होगा, वो ये है कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस और एफबीआर में कैपेबिलिटी नहीं नई पॉलिसी बनाने का।
हम्म
आपकी हुकूमत में कहीं कोई इकोनॉमिस्ट नहीं है, आपकी हुकूमत में कोई टेक्निकल कैपेसिटी नहीं है, ना इकोनॉमी को चलाने के लिए, ना नहीं इकोनॉमिक काउंसिल मैनेजर ना ना मैनेजर एक मिनट, इकोनॉमिक काउंसिल हुकूमत के अंदर नहीं है।
नहीं, इकोनॉमिक काउंसिल तो है ना नदीमुल हक साहब, इकोनॉमिक काउंसिल तो है इनके पास।
इकोनॉमिक council कुछ बंदे हैं जो हुकूमत से बाहर हैं और जो आके चाय पी के चले जाएंगे।
That's right, that's right, advisory board है, ठीक है। हम्म
देखिए, ये आपके पास कोई बंदा आके चाय पी के चले जाए, उसका क्या फायदा है?
अच्छा ठीक,
आपने तो काम करना है, सीरियस काम तब होता है जब आप काम अंदर बैठ के करवाएं, बाहर से कुछ नहीं। और मैं आपको बता दूं, मैं हुकूमत के अंदर रहा हूं, सेक्रेटरी हमेशा कहते थे ये बाहर से जो मर्जी आ जाए क्या फर्क पड़ेगा, काम तो हमने करना है, हम करेंगे जो हमारी मर्जी है।
तो do you think bureaucracy is the main obstacle?
तो ऐसे काम नहीं चलेगा इससे। हमें अब नहीं जी, bureaucracy is not an obstacle, bureaucracy is incapacitated. वो क्या करें? आजकल की हुकूमत, आजकल की इकोनॉमी बहुत मुश्किल इकोनॉमी है, आजकल का वाटर बहुत मुश्किल वाटर है, आजकल की बिजली बहुत मुश्किल बिजली है, आजकल की टेक्निकल हुकूमत है। We don't have a technical हुकूमत।
ठीक
आप एक बंदे को सुबह लगाते हैं एग्रीकल्चर सेक्रेटरी, शाम को लगाते हैं इंडस्ट्री सेक्रेटरी, उसको सुबह कर देते हैं इकोनॉमी का सेक्रेटरी।
ठीक है, मगर इन्हीं इन्हीं मुश्किलात से नदीमुल हक साहब हमने कोई ना कोई रास्ता तो निकालना है और इस पे भी हमें बात करनी होगी कि क्या हम आईएमएफ की तरफ जाएंगे कि नहीं जाएंगे।
ऐसे तो नहीं हुकूमत चलती।
मगर उससे ज़्यादा जो ज़रूरी बात है वो ये है कि इस मिनी बजट के अंदर मेरे लिए और आपके लिए, यानी आम पाकिस्तानी के लिए क्या है, इस पे बात करेंगे वक्फे के बाद।
भी इनका वही रवैया है कि उन्होंने कॉस्मेटिक चेंजेस की हैं। हमने हम वो वो हुकूमत हैं जिन्होंने काम करके दिखाया। पांच साल में टैक्सेस हंड्रेड परसेंट बढ़ाए, ये एक रिकॉर्ड है पाकिस्तान की तारीख में। और अब ये कह रहे थे कि जी आपने बजट ऐसा बनाया कि शायद हम चले जाएंगे तो पीपल्स नई हुकूमत फंस जाएगी। हमने तो बजट इसलिए बनाया था कि हम आएंगे, हमारे साथ तो फ्रॉड हुआ है इस इलेक्शन के अंदर, जो एक रिग्ड इलेक्शन है जिसके ऊपर पूरी पा, पाकिस्तान की सियासी जमातें एक करप्ट इलेक्शन उसको कहती हैं, और उसकी हमने तो अपने लिए किया था कि हम आएंगे और इसको आगे बढ़ाएंगे।
उसका भी फैसला हो जाएगा, कमीशन बन गया।
आप खुद सोचें कि अगर इन्होंने जो एक महीने में तमाशा लगाया पाकिस्तान में आके, इनको अगर बजट बनाना पड़ जाता तो यहाँ क्या होता?
ठीक, नदीमुल हक साहब, नदीमुल हक साहब, चूंकि मैंने वक्फे की तरफ भी जाना है, सिर्फ ये बता दीजिए कि आप इसको कॉस्मेटिक चेंजेस की तरह देखते हैं या आप समझते हैं कि अवाम को इससे रिलीफ मिलेगी जो इन्होंने मेजर्स लिए हैं, जो सदाकत साहब ने बताया?
यहाँ तो इन्होंने ये तो लेटे हुए होते। नहीं, मैं समझता हूं कि सबसे बड़ा जो इन्होंने ज्यादती की है कि इन्होंने तो एक
जी।
नदीम साहब नहीं बोल रहे, राणा साहब, राणा साहब होगी थोड़ी बारी।
बीस लाख नौकरी हर साल देनी है। अगर ये ग्रोथ वाला बजट नहीं बनाएंगे, इन्होंने तो डेवलपमेंट फंड्स के ऊपर 250 अरब रुपए की कटौती लगा दी है। अगर ये डेवलपमेंट ओरिएंटेड बजट नहीं बनाएंगे, ये कहां से नौकरियां देंगे? ये वहां पे फिर मुकर जाएंगे, फिर ये झूठ बोलेंगे। ये मतलब।
अच्छा,
तो अभी तो रिलीफ मिल जाएगी, आगे को और मार ही खाएगा। तो हमारे मुल्क में भी यही हो रहा है, हम सोच रहे हैं कि बजट रिलीफ देगा, बजट रिलीफ नहीं देता जी। हमें बड़ी सिंपल बात है, आगे को सोचना है कि तरक्की करेगी नहीं। अच्छा, ये जो पॉलिटिशियंस कहते हैं कि पाँच परसेंट ग्रोथ होगी, बड़े खुश हो जाते हैं, नारे लगाते हैं, तीन परसेंट होगी, रोते हैं। जो इकोनॉमिस्ट है, जो हमने कैलकुलेशन की थी, मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग में भी की थी, अलग भी की थी, कि जी आठ परसेंट से नीचे अगर ग्रोथ है तो जो भी हुकूमत है उसके ऊपर लानत भेजनी चाहिए। आठ परसेंट ग्रोथ हो तो तालियां बजाएं, वरना कोई तालियां ना बजाएं। इनको कहें कि आप बिल्कुल बेवकूफ़ लोग हैं, आप कुछ नहीं कर रहे। आठ परसेंट से नीचे जो हुकूमत ग्रोथ करती है वो फेल हुकूमत है, वो अवाम को ना रिलीफ दे रही है ना कुछ दे रही है। और बजट के ज़रिए देना चीज़ें हैं कि जी हम आपको हेल्थ भी दे देंगे, हम आपको ये भी दे देंगे, गलत बातें हैं।
इमेज
ये हम उस स्टेज पे पहुंचे ही नहीं, हम हेल्थ दे सकते हैं। और घर बजट के ज़रिए बनाना मेरा ख्याल बड़ी गलत बात है। Imran Khan का ऑब्जेक्टिव बड़ा क्लियर है, बड़ी अच्छी बात है कि घर दस मिलियन बनने चाहिए और पाँच मिलियन नौकरी जो भी उसने बनाए हुए अच्छे ऑब्जेक्टिव हैं, पर बजट के ज़रिए घर नहीं बनते होते, और अगर बनेंगे तो इसका हमें खमियाजा भुगतना पड़ेगा।
ठीक है,
जैसे पीएमएल ने मेट्रो बनाई, उसका खमियाजा भुगत रहे हैं, इसका भी भुगतेंगे।
ठीक है, मुझे आपकी तरह तो ए, ए, एक सेकंड, मैं आपकी जानिब आऊँगी। मुझे आप लोगों की तरह तो इकॉनमी की इतनी समझ नहीं है, मगर आम इंसान की तरह मैं एक सवाल आपसे करती हूँ फरहान बुखारी साहब कि
जी
जी।
जी बताइए।
हमारे मुल्क के अंदर बहुत जो हमारी more half more than half of our economy is based on undocumented economy, उसको किसी हुकूमत ने डॉक्यूमेंट करने की कोशिश नहीं की।
जी।
स्मगलिंग यहाँ पे होती है, ट्रेड नहीं होती, उसको भी डॉक्यूमेंट करने की कोशिश नहीं की। तो इकॉनमी तो तभी उसका पहिया चलता है जब उसके अंदर पैसा आए और जब आपके एक फीसद से कम लोग Tax देंगे और उन्हीं के ऊपर बोझ इस बार भी डाला जा रहा है, उन्हीं के ऊपर बोझ डाला जाएगा, तो फिर आपका क्या इकॉनमी का क्या बनेगा? I mean you are not, you are just skirting around the issue.
आपके आपके सवाल में ही आपका जवाब है, और जवाब ये है कि आपने वक्त के साथ साथ पाकिस्तानी ममलिकत को कमज़ोर किया है, जबकि अशराफिया मुल्क में मुख्तलिफ़ जगहों पे और मुख्तलिफ़ शोबों पे हायल हो गए हैं। ये ऐसे अशराफिया हैं जिनका सियासत से भी ताल्लुक़ है और गैर सियासी अशराफिया भी हैं, मुख्तलिफ़ शोबों से ताल्लुक़ रखता है। So the state has become weaker. ये जब तक के रिट स्टेट की यानी ममलिकत की हाकिमियत जब तक ये दोबारा बहाल नहीं होगी, जब तक कि लोगों को ये समझ नहीं आएगी, अच्छे अच्छे तगड़े लोगों को ये समझ नहीं आएगी कि कानून नाम की कोई चीज़ है और कानून का इतलाक़ भी होता है।
हम्म
आज मैसेज ये गया है कि कानून तो फ़िलहाल आप छोड़ें, आप बस पैसे दे दें।
हम्म
ये जो नॉन फाइलर्स वाली बात चल रही है जिस पे बहुत तनकीद हुई है, और मैं ये भी चाहूँगा कि राना अफजल साहब यहाँ पे मौजूद हैं, अगर अपोजिशन वाकई इसके बारे में उनकी इतनी स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स हैं जितनी आज उन्होंने बातें की हैं, पार्लियामेंट में जाके उठाएं, इस पर बहस करें और हुकूमत को कायल करें और कोशिश ये करें कि ये जो कदम है इसे वापस लिया जाए, क्योंकि ये जो जिस किस्म की स्ट्रक्चरल रिफॉर्म की पाकिस्तान में ज़रूरत है, ये बदकिस्मती से जो आज कदम एक उठाया गया है ये उसके ख़िलाफ़ है।
हम्म ठीक है, राना अफजल जी जी।
दूसरा एक चीज़ मैं आप मुख्तसर अर्ज़ कर दूँ, क्योंकि दो तीन दफ़ा ये कहा गया है कि जनाब ढाई सौ अरब रुपए का डेवलपमेंट पी एस डी पी में कमी हुई है, कटौती हुई है और वो बहुत बड़ी एक गलती है। ये ना भूलिए कि पाकिस्तान में डेवलपमेंट स्पेंडिंग में एक बहुत बड़ा हिस्सा ऐसा है जो कि वेस्टेज में भी जाता है, जहाँ पे चोरी चकारी भी होती है। मुझे एक यूएन के ऑफिशियल ने और बहुत सीनियर आदमी ने पिछले साल ये बताया कि पाकिस्तान में कुछ प्रोजेक्ट्स ऐसे इम्प्लीमेंट हुए हैं पिछले 12 से 15 साल में जहाँ पे 50 फीसद तक जो पैसा डाला गया वो ज़ाया हुआ।
मगर देखिए उसका जो एक सोल्यूशन है वो ये तो नहीं है कि आप डेवलपमेंट बजट ही कम कर दें। उसका सोल्यूशन यही है कि जिस तरह के ये कह रहे हैं कि जी आप करप्शन को यहाँ पे यहाँ से उसका खात्मा करें।
लेकिन बिल्कुल।
मगर राना अफजल साहब, जो फरहान बुखारी साहब कह रहे हैं कि आपको कम अज़ कम एक स्ट्रैटेजी के तहत नेशनल असेंबली में इस मौजू को उठाना चाहिए और स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स की तरफ जाना चाहिए, तो वो तो मुझे नहीं लग रहा कि जो अपोजिशन है वो जाएगी।
बिल्कुल मैं एग्री करता हूँ, बड़ा दुरुस्त उन्होंने कहा और ये चीज़ें डिबेट होंगी होंगी इंशाल्लाह ज़रूर होंगी। देखिए एक आम आदमी का जो रिलीफ है, मैं समझता हूँ कि एक तो इकॉनमी अगर ग्रो कर रही हो और उसके अंदर जॉब क्रिएशन जैसे अभी कहा गया, बिल्कुल दुरुस्त बातें, ये चीज़ें नहीं हो रही। और सबसे बड़ा जो साइलेंट Tax है लोगों के ऊपर वो इन्फ्लेशन है। तो जितनी भी टैक्सेशन कोई गवर्नमेंट करती है उसको उसके इन्फ्लेशनरी इफेक्ट्स को मद्देनज़र रखना चाहिए, ताकि ये गरीब आदमी जो पंद्रह बीस हज़ार तनख्वाह ले रहा है उसकी तनख्वाह तो नहीं बढ़ेगी, लेकिन उसके ऊपर Tax है।
कता कलामी माफ, मगर आप लोग जो Tax नेट है उसको वसी क्यों नहीं कर पाए? आपने कोशिशें तो की थी, मेन चैलेंजेस क्या थे आपके?
देखिए हमने तो कोई आठ लाख से तेरह चौदह लाख पे चले गए और Tax का जो था कलेक्शन भी डबल हो गई और हमारे दौर में ही वो डाटा बैंक भी बन गया जो अब इस्तेमाल हो सकता है।
मगर उस तरीके से आप वसी नहीं कर पाए ना, अभी भी एक फीसद या दो फीसद से कम लोग पाकिस्तान के अंदर Tax देते हैं।
जब अब उसके
I mean it's a very low figure.
वो बात सही है, वो बात सही है, लेकिन हम हमने कम से कम डबल किए हैं ये सारी चीजें और हम ऑन the अभी डाटा बैंक बन गया है, आपके पास ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन आ गई है कि लैंड क्रूजर्स कितनी है, ट्रैवलिंग कितनी है, ये चीजें आने वाले वक्त के अंदर एक बेस लाइन जो है वो बनी है।
हाँ।
मैं समझता था कि इस इस मिनी Tax के अंदर, मिनी बजट के अंदर जो लॉस मेकिंग इंडस्ट्रीज है आपकी, स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस है, उसके ऊपर कोई एक ये हुकूमत अपने पहले एक दो साल में कोई स्ट्रॉन्ग स्टेप्स लेगी, कोई बिजली चोरी को कम करेगी ताकि लोगों को जो चोरी के भी बिल बाकी लोग अदा कर रहे हैं उसके ऊपर कोई इन्होंने आ, वो नहीं लिया।
ठीक। ठीक।
हमने गवर्नमेंट के अखराजात को कम किया था, इन्होंने उसको बढ़ा दिया कि नहीं ये इतने, ये इन्होंने ज़्यादा कम किया है। तो ये मैं चीज़ें हैं, मैं समझता हूँ कि इनको अभी फैसला करना होगा कि स्ट्रॉन्ग मेजर्स अगर लेने हैं और Tax नेट में लोगों को लाना है, और जो फाइलर नहीं है उसके साथ इनको इतनी हमदर्दी क्यों है कि वो प्रॉपर्टियां भी खरीदें और चोरी का पैसा वहां पार्क
ठीक है। अच्छा, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है सदाकत अब्बासी साहब, चूंकि हम भी Tax देते हैं, सैलरीड पर्सन है, हम Tax देते हैं। जब आपका बजट आया तो हैरान कुन बात ये थी कि इन्होंने जो नॉन फाइलर्स के लिए एक उनके ऊपर कदगन लगाई थी कि वो ना घर खरीद सकेंगे ना गाड़ी खरीद सकेंगे, वो आपने वापस ले ली। अब वो घर भी खरीद सकते हैं, गाड़ी भी खरीद सकते हैं, और जो सैलरीड क्लास है उसके ऊपर Mazeed और Tax लगा दिया। तो जो वो बेचारे दो फीसद से कम लोग Tax देते हैं उन्हीं को क्यों पिसा जा रहा है?
देखिए, कुछ लोग तो वाकई कंफ्यूज हैं और कुछ लोग इसको गुड मूड कर रहे हैं। दो टारगेट होते हैं किसी भी मुल्क के, एक होता है इमीडिएट और एक होता है लॉन्ग टर्म। एक मैं सुन लेना, मैं सुन ले, मैं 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 जरा मैं एक्सप्लेन कर दूं पॉइंट।
लॉन्ग टर्म में वसी कैसे करेंगे Tax के दायरे को, ये बुनियादी सवाल है। हाँ,
जब हम शॉर्ट टर्म को बात करें तो उसको आप लॉन्ग टर्म में आके रिफ्यूट करते हैं और लॉन्ग टर्म वालों को शॉर्ट टर्म में करते हैं। जरा थोड़ी सी बात, पहली बात यह है कि ये सारी प्रपोजल हैं, कल अगर ऑपोजिशन समझती है कि कोई चीज़ ऊपर नीचे करनी है तो हो जाएगी, ये फाइनल नहीं हुआ, ये प्रपोजल है जिस पर डिस्कशन होनी है पार्लियामेंट में और ये बात कर सकते हैं।
आपकी स्ट्रैटेजी क्या है हुकूमत?
अब जी, अब आप कहना ये चाह रहे हैं कि ये फिलहाल मसला क्या है, पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा खसारा है उन्नीस सौ बीस, उन्नीस सौ नहीं सुन लेना आप, उसका मसला क्या है, दो तरीके उसको हल करने के।
ठीक है सर, आप ये कह चुके हैं ना। हाँ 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 बताइए।
इमीडिएटली क्या है कि अपने खर्चे कम करें और रेवेन्यू बढ़ाएं। रेवेन्यू कहां कहां से बढ़ाएं?
ठीक है,
अभी आप कह रहे हैं Tax नेट बढ़ा क्यों नहीं रहे? मैंने कहा इन्होंने जुल्म क्या किया कि जो बंदा चार लाख Tax लेता है, चार लाख आमदनी है साल की, चालीस हजार रुपए जिसकी आमदनी है उस पर कोई Tax नहीं है, ठीक है। जो बंदा पचहत्तर हजार रुपए Tax जिसकी आमदनी है मंथली, उसके अगर मन से हम अस्सी रुपए Tax काट रहे हैं तो आप कह रहे हैं वो वो Tax नेट में आ रहा है।
मैं कह रही हूं उनका क्या जो 99 परसेंट Tax नहीं देता, जो अनडॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी है उनका क्या?
सुन लें आप, आप सुन लेना, अब मेरा मेरा जवाब सुने मुनीज़े, ये लॉन्ग टर्म है, ये शॉर्ट टर्म में नहीं हो सकता।
जी।
हमने पहला काम क्या किया, सुन लेना क्या किया, हमने एफबीआर को पहले ठीक करने का इरादा किया और हर महीने अपने ऊपर यह जिम्मेदारी ली कि हम कम से कम 10 अरब रुपया फालतू इकट्ठा करेंगे और एफबीआर को ठीक करके।
तो लॉन्ग टर्म में कुछ तो सोचा होगा सर आपने। जी।
शॉर्ट टर्म में हमने टारगेट बढ़ा दिया, लॉन्ग टर्म में एफबीआर को रिफॉर्म किया।
अच्छा, अब मेरे पास बिल्कुल आखिरी दो मिनट रह गए हैं,
सुन लेना, आप जब रिफॉर्म करेंगे, ये जो आप कह रहे हैं ना कि जो नॉन फाइलर हैं इनके लिए हमें लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी देनी पड़ेगी।
बात जरा जल्दी लपेटें।
ये जो हम इनको ला रहे हैं नेट में,
अभी सोच रहे हैं लॉन्ग टर्म स्ट्रैटेजी के बारे में।
अब उसके लिए हमारा एफबीआर रिफॉर्म होगा। टास्क forces बन गई है, Task forces बन गई है, सौ दिन में आपको प्लान देंगे।
अच्छा, now that is that that is an important point.
अभी तो हमने,
Nadeem ul Haq साहब ये जो कह रहे हैं कि हम एफबीआर के अंदर रिफॉर्म लेके आएंगे, इसको आप कैसे देखते हैं? आपको लगता है कि इससे चीज़ें बेहतर होंगी या आपको लगता है कि इनको आईएमएफ के पास जाना पड़ेगा? अभी हमने देखा है कि Imran Khan साहब गए हैं सऊदी अरेबिया, वहां से भी कोई बेल आउट पैकेज एक्सपेक्टेड है।
मुनीज़े दो बातें जल्दी जल्दी कह दूं, आपका प्रोग्राम ख़त्म हो रहा है।
जी
आईएमएफ के पास तो जाना ही पड़ेगा, जितनी जल्दी चल जाए उतना अच्छा है, ना गुरेज करें, जाना ज़रूरी है क्योंकि आप फंस गए। नंबर दो, खुदारा हम तरक्की इसलिए नहीं करते क्योंकि हमारी सब डिस्कशंस ऐसे ही होती हैं। ये एक्सपर्ट्स नहीं हैं इकोनॉमी के, इनको पता कुछ नहीं है और हम इनके साथ बातें करते हैं और इनको बैठ के कहते हैं। जब पार्लियामेंट जाते हैं पार्लियामेंट में तो इंटरेस्ट नहीं लेते, बजट हमारा पास हो जाता है दो दिन में बगैर किसी के डिबेट के, किसी डिबेट के, ना कोई पार्लियामेंट्री पार्लियामेंटेरियन इंटरेस्टेड है इकोनॉमी के जानने के बारे में।
सर आप बताएं क्या होना चाहिए, जरा प्लीज ये बताएं क्या होना चाहिए, क्या नहीं हुआ।
ठीक है जी। नंबर दो, प्लीज प्लीज नहीं,
नहीं आप बोल रहे हैं ना
चले उनको बात मुकम्मल करने दें, बात मुकम्मल करने दें।
जब आप बजट असेंबली में बैठ के बजट की असेंबली में बैठ के बजट डिस्कस करें, हमारे पास स्टेटिस्टिक्स मौजूद हैं, आप कितना असेंबली में डिस्कस करते हैं? दो दिन में तीन दिन में बजट पास होता है, पिलडेट के पास सब स्टेटिस्टिक्स मौजूद है, मैं आपको कोट कर देता हूं। आप लोग यहां टीवी पे बोलते हैं, असेंबली में भी जरा बोल के दिखाएं।
सर, कमिटीज में डिस्कस होते हैं, कमिटीज में होते हैं।
नंबर दो, खुदारा ये सब बातें गलत हैं, ये सब बातें गलत हैं, Tax नेट वाली और ये सब बातें जो सी हैं, ये इनको हम सब चैलेंज करते हैं, आप लोग टीवी पे उठाते रहते हैं। खुदारा जरा इकोनॉमिक्स भी थोड़ी सीख लें, डिस्कशन करें, ठीक तरीके से करें।
सर मैं एक सवाल कर लूं, जो आपने एक जुमला बोला था कि जिस जिस मुल्क में आठ फीसद से कम ग्रोथ रेट है उन पे आपने कुछ एक जुमला बोला था, मुझे बताएं दुनिया की एवरेज ग्रोथ रेट सारी आठ फीसद से कम है, आप टॉप इकोनॉमीज को छोड़ के
अच्छा चले अब उनको अब उन,
क्या
सबकी पांच छह परसेंट
उनको रिस्पॉन्ड करने दें क्योंकि बिल्कुल प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है। जी नदीम उल हक साहब,
बात तो सुनते नहीं है ये लोग।
मेरी बात मुकम्मल
नहीं
देखिए मैं इनको कहता हूं
करें।
सुनते हैं।
ना बार बार कि खुदारा खुदारा पार्लियामेंट में बोलें, बजट आया पार्लियामेंट में डिबेट करें, कोई मुझे डिबेट दिखाएं। पिछले 40 साल में पार्लियामेंट में डिबेट नहीं हुई, स्टेटिस्टिक्स मौजूद हैं, चार घंटे से ज्यादा डिबेट नहीं होती बजट पे, वहां बोलें, बताएं हमें, और खुदारा कुछ सीखें थोड़ा सा, कोई ट्रेनिंग प्रोग्राम्स भी करें। ये जो है ना कि उठ के जो मर्जी कह दें बगैर सोचे हुए, Tax नेट इस मुल्क में प्रॉब्लम नहीं है, इस मुल्क में problem हमारी हुकूमत है।
फिर क्या है जी? Let's let's point it out, क्या है?
मैं आपको बड़ा सिंपल कह रहा हूं, हुकूमत जिसकी Tax पॉलिसी इतनी नाकिस है कि 60 percent of the taxes are collected through क्या कहते हैं, ये जो विदहोल्डिंग टैक्सेस होते हैं। विदहोल्डिंग Tax दुनिया में कहीं नहीं लगता, सेल फोन पे नहीं लगता, ट्यूशन फी पे नहीं लगता। ये विदहोल्डिंग टैक्सेस बकवास है जिसको खत्म करें। ये प्रिजम्पटिव टैक्सेशन का सिस्टम बकवास है जिसको खत्म करें। ये अब नॉन फाइलर फाइलर बकवास है, किसी मुल्क में नहीं होता, खत्म करें। आप सिंप्लीफाइड Tax पॉलिसी पे आए जो इकोनॉमिक प्रिंसिपल्स पे है, उस पर आप बात करें और फिर अपने एक्सपेंडिचर की तरफ देखें।
हमें कुछ एग्जांपल दें। आप, आपका मतलब क्या है कि सिंप्लीफाइड Tax पॉलिसी पे आए?
आपके एक्सपेंडिचर्स डबल ट्रिपल है जी।
इनकम Tax की बात कर रहे हैं आप,
तीन टैक्सेस होने चाहिए, income tax, corporate tax, sales tax, VAT, उसके अलावा कोई Tax नहीं होना चाहिए। विदहोल्डिंग Tax हर चीज पे लगना बिल्कुल गलत बात है, कोई विदहोल्डिंग Tax नहीं होना चाहिए।
ठीक है, मगर withholding tax to be fair to be fair Nawaz Sharif साहब की हुकूमत ने लगाया था।
प्रिजम्पटिव Tax आज आपने जो हमारी मर्जी
राना राना साहब मैं सही कह रही हूँ कि नहीं? शुरू तो मतलब उसको ज्यादा मजबूत आपने किया था।
नहीं जी नहीं, विदहोल्डिंग Tax बहुत पुराना है। विदहोल्डिंग Tax विदहोल्डिंग Tax लगा रहे हैं बेनजीर नवाज की पहली गवर्नमेंट से, बहुत पुराना है।
नहीं, विदहोल्डिंग Tax तो बड़े अरसे से है, डिफरेंट फॉर्म्स में आता रहा है। पहले तो कैपिटल गेन Tax भी होता था, बहुत सारे टैक्सेस होते थे, लेकिन मैं मैं, मैं एग्री करता हूँ जो इन्होंने बड़ी दुरुस्त बातें की हैं कि एक, एक मेजर चेंज आनी है, लेकिन गवर्नमेंट जो होती है वो इतनी क्राइसिस में होती है कि वो अफोर्ड नहीं करती कि गाड़ी खड़ी कर दे और उसको ठीक करना शुरू कर दे।
गवर्नमेंट जी पिछले पचास साल से क्राइसिस में है, खुदारा कब हम क्राइसिस से निकलेंगे?
गाड़ी को चलती हुए गाड़ी को ठीक करना होता है, ये बड़ा सबसे बड़ा चैलेंज होता है।
Just one line.
ठीक है जी, last line because you have been attacked the most.
मैं जो विद होल्डिंग Tax की रीज़न ये है, जहाँ जहाँ इकोनॉमी डॉक्यूमेंटेड नहीं होती वहाँ डायरेक्ट टैक्सेस मिलते नहीं हैं, तो इसलिए ये एक एक अल्टरनेटिव है उन लोगों को जिनके पास, जो अमीर अपने आप को नहीं Show करते, उनकी चीज़ों से, उनकी गाड़ियों से, उनके मकानों से हम पैसे कलेक्ट करते हैं, एज्यूम करते हैं कि वो अमीर हैं।
ये भी एक डॉक्यूमेंटेड भी एक तमाशा बन चुका है इस मुल्क में, कोई ऐसी चीज डॉक्यूमेंटेशन वाली नहीं होती यार। पुरानी बातें कर कर दोहरा दोहरा के पागल हो।
जहाँ डॉक्यूमेंटेशन होगी वहाँ ये मसला नहीं होगा।
Last word जी,
बदकिस्मती से साल साल से मैं ये देख रहा हूँ, सुन रहा हूँ, टॉक शोज़ में भी आते हैं, हमें ये पता है कि मसला क्या है, हमें ये पता है कि उसका हल क्या है, लेकिन वो बीच में कहीं चीज़ नहीं होती।
हल क्या है, लेकिन हो नहीं रहा।
उसकी क्या वजह?
बजट से नीयत और।